हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे भारतीय रेलवे को एक सौ सत्तर वर्ष से भी ज़्यादा का समय हो गया है और भारतीय रेलवे का इतिहास तो आश्चर्यों से ही भरा हुआ है। तो आज के इस विडियो में हम यह जानेंगे कि सौ साल पहले ट्रेन में यात्रा करने के लिए आरक्षण कैसे कराते थे। तो इस विडियो के अंत तक बने रहिए और विडियो शुरू करने से पहले जल्दी से इस विडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। ट्रेन में टिकट के आरक्षण की ऐतिहासिक यात्रा शुरू करने के पहले गुजरे ज़माने की तीव्रतम लंबी दूरी की ट्रेन फ्रंटियर मेल मतलब बॉम्बे से पेशावर को देखना तो बनता है, जो भारत की पहली पूर्णतः आरक्षित ट्रेन थी और पहली केवल फर्स्ट क्लास डब्बों वाली ट्रेन थी और इसके साथ साथ पहली वातानुकूलित ट्रेन भी थी। अब ऐतिहासिक यात्रा अठारह सौ साठ के दशक से शुरू करते हैं। अठारह सौ बासठ में लखनऊ में रेल आ चुकी थी और उस समय काल का वर्णन करते हुए a short history of Indian Railways इस किताब में राजेंद्र अकलेकर लिखते हैं, थर्ड क्लास में क्षमता से ज़्यादा भीड़ होती थी क्योंकि यूरोपियन थर्ड क्लास में सफ़र नहीं करते थे, इसी कारण थर्ड क्लास में रिजर्वेशन की व्यवस्था नहीं थी। उन्हीं के पुस्तक से स्क्रीनशॉट देखें। भारत की पहली लंबी दूरी की मेल ट्रेन थी ईस्ट indian Railway मतलब ई I R mail, जो कोलकाता और दिल्ली के बीच चलती थी। यह अठारह सौ छियासठ में चालू हुई थी और इसका नंबर वन अप और टू डाउन था। फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास इसमें शुरू से ही था, सो इसके बर्थ की बुकिंग होती थी। इसका berth reservation ticket booking window पर ही यात्रा के पहले लेना पड़ता था। यह रिजर्वेशन टिकट अलग से दिया जाता था या यात्रा टिकट पर ही लिख दिया जाता था। उन्नीस सौ उन्यासी के राजधानी एक्सप्रेस का रिजर्व टिकट देखें, जिसमें रिजर्वेशन टिकट पर है। दरअसल अभी का फर्स्ट क्लास मतलब उस समय का सेकंड क्लास था। इसमें शुरू से ही सोने वाले यात्रियों की संख्या और बैठने वाले यात्रियों की संख्या अलग-अलग इंगित की जाती थी। यदि सोने वाले यात्रियों की संख्या चौबीस है तो बैठने वाले यात्रियों की संख्या छत्तीस होती थी, क्योंकि एक बर्थ पर तीन यात्री बैठ सकते हैं। ऊपर नीचे दोनों मिलाकर कुल बर्थों की संख्या यदि चौबीस होती है तो ऐसी हालत में नीचे वाले बर्थों की संख्या बारह होगी, जिस पर बारह गुणे तीन मतलब छत्तीस यात्री बैठ सकते हैं। उस वक्त के सेकंड क्लास में केवल सोने के बर्थ का रिजर्वेशन होता था।
बैठने वाले यात्री का सेकंड क्लास में रिजर्वेशन नहीं होता था, लेकिन वे केवल दिन में ही सुबह छः से रात्रि नौ बजे तक सफ़र कर सकते थे। फर्स्ट क्लास का काफ़ी जलवा था। उस समय का फर्स्ट क्लास राजसी ठाठ वाला होता था। उसमें सेवकों के लिए भी जगह होती थी। नहाने के लिए अलग स्नानागार और कुछ ट्रेनों में अलग से डाइनिंग कार भी होते थे, जैसा कि इस दृश्य में भी देख सकते हैं। उन्नीस सौ तीन के उत्तर पश्चिम रेलवे के फर्स्ट क्लास का डब्बा यहाँ देख सकते हैं। उन्नीस सौ तीस के फर्स्ट क्लास का डाइनिंग कार यहाँ देखें। शुरू के फर्स्ट क्लास का अंदरूनी भाग कुछ ऐसा था। कुर्सी के पीछे अटैच्ड बाथरूम का दरवाज़ा देखें, इसमें टोटल प्राइवेसी थी। शुरू के फर्स्ट क्लास में बाईस यात्री सो सकते थे। कोलकाता, बॉम्बे, मद्रास, आगरा और पेशावर के बीच टेलीग्राफ की व्यवस्था अठारह सौ छप्पन में ही शुरू हो गई थी और यह काफ़ी जगह रेलवे के ज़मीन पर ही थी। अतः प्रमुख शहरों के बीच सौ साल पहले वायरलेस मैसेज के द्वारा भी रिजर्वेशन संभव था। आज से लगभग एक सौ पचास वर्ष पूर्व ही बॉम्बे में बैठे बैठे कोलकाता से दिल्ली का रिजर्वेशन एक महीने बाद का भी संभव था। एक और ख़ास बात जान लेते हैं, उन्नीस सौ तिहत्तर के आसपास तक अग्रिम रिजर्वेशन के लिए पूर्व निर्धारित अधिकतम अवधि या तो थी नहीं या बहुत ही लंबी थी, यानी आप सत्ताईस वर्ष बाद का रिजर्वेशन करवाना चाहें तो वह भी संभव था। रेलवे के रिटायर्ड महाप्रबंधक श्री बिष्ट अपने संस्मरण में लिखते हैं, श्री फखरुद्दीन तकुल्ला ने बॉम्बे में पश्चिम रेलवे के रिजर्वेशन क्लर्क को चौंका दिया था जब उन्नीस सौ तिहत्तर में उन्होंने जनवरी दो हज़ार का रिजर्वेशन राजधानी एक्सप्रेस में कराना चाहा। शुरू में रिजर्वेशन क्लर्क ने टाल मटोल की कि उनके पास सत्ताईस साल बाद के वर्ष दो हज़ार का कैलेंडर नहीं है और उस समय राजधानी सप्ताह में केवल तीन दिन ही चलती थी, सो उनके द्वारा मांगे गए दिन में राजधानी चलती है या नहीं इससे वाकिफ़ नहीं है। लेकिन फखरुद्दीन तकुल्ला अपना खुद का बना हुआ कैलेंडर लेकर आए थे और एक सौ बीस रुपये में एसी चेयर कार का रिजर्वेशन उन्होंने सत्ताईस साल बाद का करा ही लिया। तारीफ की बात यह है कि सत्ताईस साल बाद उन्होंने उस ट्रेन से सफ़र भी किया, लेकिन तब तक राजधानी से चेयर कार हट चुकी थी और उसकी जगह एसी थ्री टीयर आ चुका था। लेकिन रेलवे ने उन्हें एसी थ्री टीयर में बर्थ दिया। सन दो हज़ार में भारत के गणतंत्र दिवस की स्वर्ण जयंती समारोह में शामिल होने के लिए उन्होंने सत्ताईस वर्ष पूर्व टिकट कटाया था।
वहां भी उन्हें वी I P दीर्घा में जगह दी गई। रेलवे रेस्ट हाउस में उन्हें आठ दिन ठहराया गया और लौटने का टिकट रेलवे ने कॉम्प्लीमेंट्री मतलब मुफ्त दिया। ऐसे जज्बे को हम भी सलाम करते हैं। बहरहाल रिजर्वेशन की व्यवस्था उच्च क्लासों में ही उपलब्ध थी। तृतीय श्रेणी में पहली बार रिजर्वेशन की सुविधा उन्नीस सौ चौवन में उपलब्ध हुई। कंप्यूटरीकृत रिजर्वेशन व्यवस्था मतलब उन्नीस सौ छियासी से शुरू के पूर्व आरक्षण हेतु अलग अलग ट्रेन का अलग रजिस्टर होता था। इसे एक उदाहरण से समझे। यदि आप पुरानी कालका मेल से दिल्ली से कोलकाता यात्रा करना चाहें तो ट्रेन पुरानी दिल्ली हावड़ा कालका मेल अभी one two three one two down Netaji express है। रास्ते से रिजर्वेशन कोटा, कानपुर, इलाहाबाद, मुगलसराय, गया इत्यादि है। इसका आरक्षण नई दिल्ली या दिल्ली कैंट आदि से संभव नहीं था। आपको पुरानी दिल्ली स्टेशन जाना ही पड़ता। यही नहीं, पुरानी दिल्ली स्टेशन पर भी एक खास काउंटर पर ही पुरानी दिल्ली हावड़ा कालका मेल सहित छः से सात अन्य ट्रेनों का आरक्षण होगा। छः से दस ट्रेनों के एक ग्रुप का रिजर्वेशन एक काउंटर से होता था। वहाँ एक रजिस्टर कालका मेल हेतु रहेगा। हर ट्रेन हेतु अलग अलग रिजर्वेशन रजिस्टर होता था। ज़्यादा बर्थ हो तो फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास, वातानुकूलित क्लास के लिए अलग रजिस्टर होता था। थर्ड क्लास और इंटर क्लास। उस रजिस्टर में पुरानी दिल्ली स्टेशन कोटा के कोच नंबर और बर्थ नंबर लिखे रहेंगे। रिजर्वेशन क्लर्क उसी रजिस्टर में हर तिथि के लिए अलग अलग पन्नों में जिसे रिजर्वेशन दिया जाता था उनका विवरण लिख देता था और टिकट पर बर्थ संख्या लिख देता था या अलग से रिजर्वेशन टिकट देता था। किसी ट्रेन में बर्थ की संख्या प्राप्त हो जाने पर वही वेटिंग लिस्ट में नाम लिख लेता था और वेट लिस्ट टिकट देता था। ट्रेन खुलने के पाँच से छः घंटे पहले ही कैंसिल किए हुए टिकट की जगह वेट लिस्ट से उतने ही व्यक्तियों का नाम कंफर्म में स्थानांतरण कर देता था। फिर रिजर्वेशन चार्ट के टाइपिंग का काम शुरू होता था, जो कि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होता था। एक ट्रेन में पाँच आरक्षित डब्बे और पच्चीस औसत के हिसाब से भी सौ नाम प्रति ट्रेन होते थे।
सो टाइपिस्ट की अच्छी खासी फौज होती थी जो दनादन टाइपिंग का काम करते थे। रास्ते में कानपुर, इलाहाबाद, मुगलसराय आदि स्टेशनों पर अलग से उन स्टेशनों से कराए गए रिजर्वेशन का चार्ट आता था जो ट्रेन टी टी ई रख लेता था। अब बीच के अधिकांश स्टेशनों का कोटा ख़त्म कर दिया गया है। यदि आप दिल्ली से बाहर जैसे अहमदाबाद, झांसी, मथुरा आदि में रहने के कारण पुरानी दिल्ली आने में असमर्थ हैं तो आप नज़दीकी बड़े स्टेशन पर जाकर दिल्ली से कोलकाता के लिए टिकट खरीद आरक्षण कराते। बुकिंग क्लर्क आपका अनुरोध रेलवे तारघर द्वारा वायरलेस से दिल्ली भेजता। आठ से दस दिनों बाद आप पुनः उसी स्टेशन पर जाकर कंफर्म या वेट लिस्ट चेक कर सकते थे। रेलवे तारघर द्वारा वायरलेस की सुविधा केवल बड़े स्टेशनों पर उपलब्ध थी। यदि आप कलकत्ता से दिल्ली का रिजर्वेशन कराते समय ही दिल्ली से कोलकाता का रिटर्न रिजर्वेशन कराना चाहते तो बिना वायरलेस के ही यह संभव था, क्योंकि हर ओरिजिनेटिंग स्टेशन पर रिटर्न जर्नी कोटा होता था। जैसे दिल्ली से कोलकाता वापसी का हर क्लास में चार से बारह बर्थ का रिटर्न जर्नी कोटा होता था, तो आप आने जाने वाले दोनों टिकटों को एक साथ कटा सकते थे। आखिर में चलते चलते एक और ख़ास बात जान लेते हैं। उस वक्त एक विशेष तरह का रिजर्वेशन यूरोपियन और एंग्लो इंडियन के लिए था, जो कि उन्नीस सौ इक्कीस आते आते काफ़ी घटा और कुछ रेलवे में केवल दस सीटों का कंपार्टमेंट इंटर क्लास और थर्ड क्लास में इनके लिए आरक्षित रहता था। वहीं कुछ और रेलवे में एक या दो डब्बे थर्ड क्लास में इनके लिए आरक्षित रहते थे। केवल तीन रेलवे, जो कि उस वक्त भारत में रेल की कुल लंबाई का मात्र छः प्रतिशत होते थे, बस वही इनके लिए कोई आरक्षित डब्बा नहीं था। उस वक्त वर्तमान डब्बों की लंबाई का आधा डब्बा भी होता था जो इनके लिए आरक्षित रहता था। मात्र ऐसे छोटे डब्बों की कम लंबाई दिखाने के लिए यह दृश्य है। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि सौ साल पहले ट्रेन में यात्रा करने के लिए आरक्षण कैसे कराते थे। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।